सो हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है हमने Evolution का पहला जो है वीडियो डाल चुका है अपने चैनल पे, ये है Evolution का पार्ट टू। तो चलिए आज हम Evolution के बारे में और थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आज हमारा जो है Chemical Evolution of life, मैंने हम लोगों ने कल जो है पढ़ा था यहाँ तक कि जो जीव का निर्माण है वो कैसे हुआ, ठीक है। उसमें हमने हम लोगों ने सारी थियरीज पढ़ी थी, ठीक है। जैसा कि हम लोगों ने जो थियरी पढ़ी थी वो पढ़ी थी थियरी ऑफ बायोजेनेसिस, ठीक है, थियरी ऑफ ए बायोजेनेसिस हम लोगों ने पढ़ी थी, थियरी ऑफ क्रिप्टोफिज्म पढ़ा था, ठीक है। और उसके बाद Evolution हम लोगों ने सारा ख़त्म किया था, Origin of life किस तरीके से हमने पढ़ा था। और यहाँ पे जो है हम लोगों ने लॉ पढ़ा था लुई पाश्चर का, ठीक है, लुई पाश्चर का और रेडी लॉ हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरीके से लुई पाश्चर ने बताया कि जो है life is originated from pre existing life, जो है थियरी ऑफ बायोजेनेसिस, ठीक है। तो हम लोगों ने जैसा पढ़ा कि लाइफ जो है यहाँ पे प्री एग्जिस्टिंग लाइफ है, ठीक है, लाइफ का निर्माण जीव का निर्माण जीव से ही होता है, ठीक है। तो ऐसा लुई पाश्चर का कहना था, ठीक है। अब हम लोग आते हैं कि Chemical Evolution of life किस तरीके से केमिकल्स मिलके जो है वो हमारी लाइफ का जो है वो निर्माण किए, ठीक है। हाइपोथेसिस किसने दिया था, तो ओपेरिन जो कि रसिया के थे, ठीक है, और होल्डन जो कि इंग्लैंड के थे, बाद में इंडियन सिटीजनशिप ले ली उन्होंने, ठीक है, तो वो इंडिया के ही हो गए, ठीक है, और इंडिया में ही उन्होंने जो है वो अपना हाइपोथेसिस दिया था, ठीक है। उन्होंने ये कहा फर्स्ट लाइफ, ठीक है, लॉन्ग माइक्रोमोलिक्यूल से बना हुआ है जिसमें आरएनए और प्रोटीन बना, ठीक है, आरएनए और प्रोटीन बना, ठीक है, और इसे इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल कहा, ठीक है। इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जो है रिएक्शन किया किसके साथ, उस टाइम पृथ्वी पे क्या था, पृथ्वी पे एकदम जल रही थी, हाई टेम्परेचर था, ठीक है, बिजलियां कड़क रही थी, लाइटिंग थी, और वॉल्केन इरेक्शन था, ठीक है। वॉल्केन इरेक्शन मीन्स जैसे कि आपस में रिएक्शन करना, ठीक है, ये सब मिलके, ठीक है, ये सब मिले रिएक्शन किए इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से, ठीक है। तो ओपेरिन और होल्डन का कहना था कि ये लोग रिएक्शन करके हम लोगों को क्या दिए, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, phosphorus, ठीक है, इतना सब कुछ हमको मिला, ठीक है, इतना सब कुछ मिला। और बाद में ये सब जो है आपस में रिएक्शन करके क्या बना दिए, एन एच थ्री बना दिए, एच टू ओ बना दिए, सी एच फोर बना दिए, एच सी एन बना दिए और सी ओ टू बना दिए, जिसे सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स कहा गया, ठीक है, जिसे सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स कहा गया। यहाँ पे देखिए ये सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स कहा गया, आप इसे नोट डाउन भी करते रहिए, ठीक है, हम इसको सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है।
सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के बाद जो है, सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के बाद जो है यहाँ पे क्या बन गया, शुगर बन गया, अमीनो एसिड बन गया, फैटी एसिड बन गया, नाइट्रोजनस बेस बन गया। जब ये लोग आपस में रिएक्शन किए, ठीक है, तो इतना सब कुछ चीज़ बनाए, ठीक है, इतना सब कुछ बनाए जिसे हम लोगों ने क्या कहा, सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल। ये था सिंपल इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, ये बन गया सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, ठीक है। अब सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स आपस में रिएक्शन किए, कई सारे शुगर मिलके बना दिए कॉम्प्लेक्स पॉलीसेक्राइड, ठीक है, कई सारे अमीनो एसिड्स मिलके प्रोटीन बना दिए, कई सारे नाइट्रोजनस बेस मिलके न्यूक्लिक एसिड बना दिए। ऐसा ओपेरिन एंड होल्डन का कहना था, ठीक है, ओपेरिन एंड होल्डन का कहना था, ठीक है। फिर यहाँ पे आते हैं, इन्होंने कहा life is originated from combination of chemical. Life जो है उसका निर्माण केमिकल के कंपोजिशन से हुआ, कॉम्बिनेशन से हुआ, केमिकल मिल के जो है वो लाइफ बनाए, ठीक है। This evolution is called chemical evolution, इस Evolution को Chemical Evolution उन्होंने कहा, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि यार इन्होंने कह दिया तो हम लोग तो मान तो लेंगे नहीं कि बुक में आ गई, चलो भैया मान लिया इन्होंने जो कहा, भाई इसका प्रूफ भी तो होना चाहिए। Who gave proof, इसका प्रूफ किसने दिया? तो इसका प्रूफ स्टेनले मिलर नामक साइंटिस्ट ने दिया है, ठीक है। स्टेनले मिलर ने क्या किया, जिसे मिलर एक्सपेरिमेंट कहते हैं, इन्होंने एक लैब में हाइड्रोजन लिया, सॉरी वाटर वेपर लिया, H two O, N S three लिया, सी एच फोर लिया और हाइड्रोजन लिया। इसका अनुपात क्या था, एन एस थ्री के one molecules, C H two, C H three के टू मॉलिक्यूल्स और हाइड्रोजन के टू मॉलिक्यूल्स इन्होंने लिया। उसी तरीके से लिया जिस तरीके से यहाँ पे ओपेरिन और होल्डन ने बताया था, उसी तरीके से सारी चीज़ बनाई जिस तरीके से पहले इन्होंने बोला कि इस इस तरीके से हुआ, इन्होंने लैब में करना चाहा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे सारी चीज़ इन्होंने ली, ठीक है, एक इस प्रकार का फ्लास्क लिया, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये वाटर वेपर है, ठीक है। ये देखिए इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड जो है ये 75,000 वोल्ट की एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, सेवेंटी फाइव, पचहत्तर हज़ार वोल्ट की एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, जितना कि उस टाइम तापमान था सूर्य का, ठीक है। किस टाइम, जब पृथ्वी की ओ, मतलब ओरिजिन हुई थी, जब जीव बन रहे थे पृथ्वी पे नए नए, ठीक है। इन्होंने क्या किया, हाइड्रोजन यहाँ पे देखिए C H four, N S three, H two O and H two gas लिया और यहाँ पे इलेक्ट्रोड की मदद से उतना ही ताप दिया, ठीक है। और इसको 18 दिन, 18 दिन तक क्या किया, छोड़ दिया, ठीक है। 18 दिन तक जब छोड़ दिया, ठीक है, इसको हीट भी दिया, सब कुछ दिया, 18 दिन तक जब इसको छोड़ दिया यहाँ पे, तो अल्टीमेटली लास्ट में, अल्टीमेटली लास्ट में उनको जहाँ पे ये देखिए वाटर ड्रॉप्स है, कोल्ड वाटर है, वो सारे सब कुछ दिया, कंडेंसर दिया, ठीक है, सब कुछ दिया। तो 18 दिन के बाद क्या किया, जहाँ पे ये सब कलेक्ट हो रहा था वहाँ पे देखे कि रेड रेड कलर का कुछ जमा हुआ है, <clears throat> कुछ वाटर के साथ कुछ जमा हुआ है, ठीक है। तो जब उसको लेबोरेटरी में चेक किया गया, ठीक है, लेबोरेटरी में जब चेक किया गया तो उसमें शुगर और अमीनो एसिड था। तो क्या देखा उन्होंने कि जो शुगर और अमीनो एसिड है तो इन लोगों का बात ओपेरिन और होल्डेन का बात धीरे धीरे सही हो रहा था, ठीक है। शुगर और अमीनो एसिड, ठीक है, है इस जो प्रक्रिया को दिया स्पार्क एंड डिस्चार्ज एक्सपेरिमेंट, जो मिलर का एक्सपेरिमेंट है उस एक्सपेरिमेंट को स्पार्क एंड डिस्चार्ज एक्सपेरिमेंट का नाम दिया, ठीक है। इस एक्सपेरिमेंट के दौरान जो कलेक्ट वाटर, जहाँ पे जो कलेक्शन था वहाँ पे क्या मिला, sugar and amino acid. Sugar और अमीनो एसिड ये प्रूफ करता है कि जो है ये सारी चीज़, जब शुगर और अमीनो एसिड मिल गए तो अमीनो एसिड क्या करेगा, अमीनो एसिड अमीनो एसिड मिल के कई सारे नाइट्रोजनस बेस बनाएंगे या फिर प्रोटीन बनाएंगे। शुगर शुगर मिल के यहाँ पे आप क्या बना देंगे, शुगर शुगर यहाँ पे मिले तो कॉम्प्लेक्स पॉलीसेक्राइड बना दिए, अमीनो एसिड मिले तो प्रोटीन बना दिए, ठीक है। तो इसी तरीके से ये लोग क्या किए, इनकी जो कथन थी ओपेरिन और होल्डन की वो सही मानी गई, ठीक है। अब हम आते हैं प्रीबायोटिक सिस्टम, ठीक है। प्रीबायोटिक सिस्टम क्या है, तो prebiotic system term is given by Oparin and Sydney Fox. Oparin ने ही दिया था। ओपेरिन का ये कहना था, ओपेरिन जो वो रेड रेड कलर का मिला उसको उन्होंने बोला कंजर्वेट्स, ठीक है, कंजर्वेट्स बोला। इसमें बोला इन्होंने कि पॉलीसेक्राइड्स और प्रोटीन, जैसा मैंने पहले बताया, जैसा मैंने पहले बताया, शुगर शुगर मिलके क्या बना दिए, पॉलीसेक्राइड बना दिए, और अमीनो एसिड मिलके प्रोटीन बना दिए। ऐसा जो है ओपेरिन का कहना था, ठीक है। लेकिन इस केस में there is no lipid and nucleic acid, ठीक है। अभी हम इसके बारे में भी बात करेंगे। There is this this case is no lipid and nucleic acid, ठीक है, इसके बारे में अभी बात करेंगे। और सिडनी फॉक्स का ये कहना था कि सिडनी फॉक्स ने इसको माइक्रोस्फीयर कहा, जिसमें लिपिड और प्रोटीन मिला, ठीक है। लेकिन अब हम ये बताएं कि सेल को तो बनाने के लिए लिपिड भी चाहिए, प्रोटीन भी चाहिए, अमीनो एसिड भी चाहिए, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड भी चाहिए, लिपिड भी चाहिए, प्रोटीन भी चाहिए, ठीक है। क्योंकि लिपिड जो है सेल मेम्ब्रेन बनाता है, न्यूक्लिक एसिड जो है वो जेनेटिक कैरेक्टर्स बनाता है। इन दोनों के बिना सेल बनना इम्पॉसिबल है, लेकिन इन दोनों को ही इन्होंने नहीं बताया। तो इसीलिए cell can not reproduce, cell नहीं बन सकता इसके बिना, ठीक है।
फिर क्या इन्होंने बताया कि first time first life water में बना, एच टू ओ में बना, जो पहला सेल था वो था एनारोबिक। एनारोबिक जो था, पहला सेल था जो वो एनारोबिक था। एनारोबिक मतलब फ्री ऑक्सीजन यूज़ नहीं करते, एनारोबिक सेल फ्री होते हैं, ये ऑक्सीजन का यूज़ नहीं करते। एनारोबिक के बाद हेट्रोट्रॉपिक बना, एनारोबिक के बाद हेट्रोट्रॉपिक बना। हेट्रोट्रॉपिक मतलब खाना खुद नहीं बनाते, ये खाना खुद नहीं बनाते बल्कि पेड़ पौधों पे डिपेंड रहते हैं, खाना खुद नहीं बनाते। उसके बाद जो है ऑटोट्रॉपिक, ऑटोट्रॉपिक बने। ऑटोट्रॉपिक में भी दो, दो प्रकार के बने, कीमो ऑटोट्रॉपिक, फोटो ऑटोट्रॉपिक, ठीक है। ये दो प्रकार के सेल बने, ठीक है। फर्स्ट सेल प्रोकैरियोटिक बना, then उसके बाद यूकैरियोटिक बना। दोस्तों ये थी पूरी की पूरी आपकी पूरी की पूरी Chemical Evolution of life. अगर अब हम सिंपल वे में, सिंपल वे में आपकी बात करें Chemical Evolution of life क्या है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं Chemical Evolution की हाइपोथेसिस। Chemical Evolution की लाइफ किसने दी, तो ओपेरिन एंड होल्डन। ओपेरिन कहाँ के रहने वाले थे? रसिया के। होल्डन कहाँ के रहने वाले थे? रहने वाले तो इंग्लैंड के थे, लेकिन उन्होंने बहुत ही पह-, बहुत पहले ही इंडियन सिटीजनशिप ले ली थी, ठीक है। इनका कहना ये था कि जो पृथ्वी पे लॉन्ग माइक्रोमोलिक्यूल हैं पृथ्वी पे, वो आरएनए प्रोटीन इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जो है इतने सारे इस चीज़ से, ये पहले पे ही पृथ्वी से थी, इससे रिएक्ट करके, ठीक है, उन्होंने carbon hydrogen oxygen nitrogen sulphur बना दिया, ठीक है। भाई जब ये सब हैं, ठीक है, ये सब हैं खुले वातावरण में, तो जाहिर सी बात है ये सब भी आपस में रिएक्शन करेंगे। आपस में रिएक्शन करके इन्होंने ये बनाया जिसे सिंपल इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल कहा। सिंपल इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल आपस में रिएक्ट करके sugar, amino acid, fatty acid and nitrogenous base बना दिए, जिसे इन्होंने क्या कहा, सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल। इसको सिंपल इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल और इसको सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल कहा, ठीक है। अब देखिए सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स आपस में रिएक्ट करके, जैसे दो बहुत सारे शुगर, बहुत बहुत सारे शुगर, बहुत सारे अमीनो एसिड, बहुत सारे नाइट्रोजनस बेस मिलके, बहुत सारे शुगर मिलके कॉम्प्लेक्स पॉलीसेक्राइड बना दिए, बहुत सारे अमीनो एसिड मिलके प्रोटीन बना दिए और बहुत सारे नाइट्रोजनस बेस मिलके न्यूक्लिक एसिड बना दिए, ठीक है। फिर ओपेरिन एंड होल्डन का कहना था कि life is originated from combination of chemical. ये इनका कथन सही था कि लाइफ जो है उसकी ओरिजिन बहुत सारे केमिकल्स के कॉम्बिनेशन से हुई है। इस Evolution को इन्होंने Chemical Evolution कहा, ठीक है। इतना समझ में आ गया, ठीक है। इसको प्रूफ किसने किया, तो इसको प्रूफ जो है स्टेनले मिलर ने किया। स्टेनले मिलर ने hydrogen N S three, C S three and H two को one, one is to two is to two के रेशियो में लेके इन्होंने लेबोरेटरी में प्रूफ किया। लेबोरेटरी में इन्होंने इस प्रकार की जो है एक फ्लास्क ली, ठीक है, इस, इस प्रकार की एक फ्लास्क ली इन्होंने, ठीक है, इस और पूरी इन्होंने वो सारी चीज़ की जो उस टाइम चल रही थी, ठीक है। इस एक्सपेरिमेंट को स्पार्क एंड डिस्चार्ज एक्सपेरिमेंट कहा। इस एक्सपेरिमेंट के दौरान जो अल्टीमेटली बना वो शुगर और अमीनो एसिड बना। इससे ये प्रूफ होता है कि ओपेरिन और होल्डेन का कहना सही था, ठीक है। इन्होंने जो है वो बोल दिया कि नहीं, ओपेरिन और होल्डेन का कहना सही है कि जो लाइफ की ओरिजिनेट है वो कॉम्बिनेशन ऑफ केमिकल है, कम्बिने कम केमिकल के कॉम्बिनेशन से जो है वो लाइफ बनी हुई है, ठीक है। प्री बायोटिक सिस्टम क्या है, तो term is given by Oparin and Sydney Fox, ठीक है। प्री बायोटिक सिस्टम को ओपेरिन एंड सिडनी फॉक्स ने दिया, ठीक है। ओपेरिन ने इसे कंजर्वेट्स कहा जिसमें पॉलीसेक्राइड्स एंड प्रोटीन मिले, ठीक है। सिडनी फॉक्स ने इसको माइक्रोस्फीयर कहा जिसमें लिपिड और प्रोटीन इन्होंने बोला कि ये मिल रहे हैं। लेकिन मुझे ये बताइए, लिपिड और न्यूक्लिक एसिड के बिना सेल बनना इम्पॉसिबल है, इसीलिए ये जो है सेल कैन not reproduce इन, ये जो दोनों कथन था ये गलत हो गया, ठीक है। ये जो दोनों था वो गलत हो गया। बाद में इन्होंने बोला कि लाइफ की ओरिजिन सबसे पहले वाटर में हुई, एनारोबिक फर्स्ट सेल जो बना वो एनारोबिक था। एनारोबिक मीन्स ये फ्री होते हैं, ऑक्सीजन का यूज़ नहीं करते हैं, ये O2 का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। हेट्रोट्रॉपिक थे, हेट्रोट्रॉपिक मतलब अपना खाना खुद नहीं बना पाते, दूसरों पे डिपेंड रहते हैं, मतलब पेड़ पौधे पे डिपेंड रहते हैं। हेट्रोट्रॉपिक से ऑटोट्रॉपिक बने, ऑटोट्रॉपिक से दो प्रकार के बने, chemo autotrophic and photo autotrophic, ठीक है। ये दो प्रकार के जो है वो सेल बने, कीमो ऑटोट्रॉपिक एंड हेट्रो ऑटोट्रॉपिक, ठीक है। First cell, first cell pro prokaryotic बनी, then eukaryotic बनी, ठीक है। यहाँ पे अगर हम ऑटोट्रॉप हेट्रोट्रॉपिक की बात करें तो इसमें वायरस, बैक्टीरिया वगैरह आती हैं, ठीक है। फर्स्ट सेल जो बनी वो प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक बनी। दोस्तों ये थी Evolution की सेकेंड पार्ट, ठीक है। Evolution से रिलेटेड और भी आपको वीडियो मिलती रहेंगी और लास्ट जो वीडियो होगी उसमें आपको अनसॉल्व भी सॉल्व कराया जाएगा, इससे रिलेटेड पूरी क्वेश्चन आपको सॉल्व कराई जाएगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर दीजिए एक बड़ा सा लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए शेयर करके सब्सक्राइब। डिस्क्रिप्शन में आपको Instagram का लिंक मिलेगा, वहाँ पर भी जाके अब हमको फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे भी कुछ ना कुछ आपको जानकारियाँ मिलती रहती हैं, ठीक है। और आपका कोई भी क्वेरीज हो, किसी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं कुछ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.